नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel allnextexam में। टारगेट hptet में हम chemistry का पोर्शन कर रहे थे मेनली, तो हम देखेंगे आज chemistry का चैप्टर नंबर 4 कौन सा है, केमिकल इक्विलिब्रियम। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं केमिकल इक्विलिब्रियम चैप्टर को। पहले देखते हैं इक्विलिब्रियम होता क्या, क्या, क्या है। देखिए, अब पहले हमें पता होना चाहिए केमिकल रिएक्शन होती क्या है। केमिकल रिएक्शन क्या होती है, जिसमें कुछ सब्सटेंस जो है वो रिएक्शन में इन्वॉल्व होते हैं और हमें कुछ एंड प्रोडक्ट मिलता है जिनको हम प्रोडक्ट बोलते हैं, और जो रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, रिएक्टेंट कहते हैं। तो यही हमारी ये लाइन कह रही है कि substance which take part in chemical reaction are called reactant, और जो new substance produced are as a result उसको हम क्या, क्या कहते हैं, प्रोडक्ट कहते हैं सिंपली। अच्छे, इसी के बेस पे हमारी होती हैं कुछ स्लो रिएक्शंस, कुछ फास्ट रिएक्शन, कुछ वेरी स्लो रिएक्शन। देखिए मैं कुछ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको बता दूँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है chemistry का चैप्टर। अभी आपको ये बोरिंग लग रहा होगा, लेकिन आप देखोगे hptet का कोई भी पेपर उठा के इसी यही लेवल रहता है आपका एग्जाम्स का, ठीक है, यही लेवल रहेगा आपके पेपर का। तो इनको मतलब एक बार ज़रूर देखें, बीस बीस मिनट की वीडियो बनाता हूँ, दो की स्पीड, दो की स्पीड करके इनको देख लें एक बार, ठीक है, आपके बड़े अच्छे नोट्स बन जाएंगे इसमें। तो फास्ट एक्शन क्या होती है? अ, फास्ट एक्शन होती हैं जो इंस्टेंट, इंस्टेंटेनियसली जो है वो रिएक्टेंट जो है प्रोडक्ट में बन जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हमारा सिल्वर नाइट्रेट है, जब हम उसको एन ए सी एल यानी कि पानी में, ए, N A C L sodium chloride में इसको मिक्स करते हैं तो हमें क्या मिलता है, सिल्वर क्लोराइड मिलता है और एन ए सोडियम नाइट्रेट मिलता है। सिंपली सी बात है। ओके, और कौन सी होती है जो आपके माइंड में चल रही है कि एकदम से एकदम से रिएक्शन हो जाती है। देखिए जैसे हम पानी में हाइड्रोजन मिलाते हैं तो हाइड्रोजन में ऑक्सीजन मिलाते हैं तो जल्दी से वो पानी बन जाता है, वो भी एक हमारी फास्ट रिएक्शन है, ठीक है। अब बाकी स्लो रिएक्शन, स्लो रिएक्शन क्या होती है, जो रिएक्शन कुछ, कुछ मिनट्स लेती है अपने, अपने इसको पूरा करने के लिए। जैसे जब हम एसिटिक एसिड, हमारा जो सिरका होता है उसको जब हम इथाइल अल्कोहल के साथ रिएक्ट करवा-, करवाते हैं तो हमारे पास बनता है इथाइल एसीटेट। ये कुछ रिएक्शंस है कि क्या होती है, मेनली आपको मोटिव यही है समझाने का कि होती क्या है रिएक्शंस। नेक्स्ट है हमारा वेरी स्लो रिएक्शन। देखिए आपने देखा होगा कुछ ऐसी रिएक्शंस होती हैं जिनको होने में, होने में सालों लग जाते हैं। फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा रस्टिंग ऑफ आयरन, जैसे आपके आयरन को जंग लगता है ना, तो उसमें क्या होता है, अ, हमारा, हमारा जो आयरन होता है जो उसमें वाटर वेपर्स और ऑक्सीजन की मदद से वो क्या, क्या बन जाता है, हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड बन जाता है, ठीक है। हाइड्रेटेड आयरन ऑक्साइड जिसको हम क्या कहते हैं, रस्ट कहते हैं, ठीक है। ये भी आपने देखा होगा। और, और कौन सी स्लो रिएक्शन होती हैं, जैसे आपने देखा होगा आपके जैसे आपके बनते हैं formation of coals, petroleum, formation of petroleum भी काफ़ी लंबी प्रोसेसेस होती हैं। अ, फलों का पकना, ripening of fruit, burning of fuels, ये सारी क्या है बहुत लंब-, फास्ट, वेरी स्लो रिएक्शंस हैं। अब देखेंगे हम कि rate of the chemical reaction क्या होता है। बोला the concentration of the reactant goes on decreasing as the chemical reaction produced, produced. ये हमें पता है कि रिएक्टेंट जो है वो धीरे धीरे उनकी कंसंट्रेशन कम होती जाती है, जिस, जिस तरह से हमारा केमिकल रिएक्शन जो है आगे प्रोसीड होती रहती है। तो केमिकल रिएक्शन को डिफाइन कैसे करेंगे हम? The change in the concentration of the reactant, ये आगे एक डेफिनेशन की क्या कि change in the concentration of the reactant, ठीक है। अब इन अब आएगा इसमें हम कुछ देखेंगे, पॉइंट्स देखेंगे कि चेंज किस किस वे में। पहला आएगा in terms of change in the concentration of the reactant. एक में क्या होगा, कंसंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट जो है चेंज होगी, तो उसको रेट ऑफ रिएक्शन किस तरह से लिखेंगे, change in the concentration of the reactant upon time taken, जो भी आगे हमारी है रिएक्शन, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे हम in terms of change in the concentration of the product, the formula of the rate of the reaction is, और उस केस में हमारा फार्मूला क्या बन जाएगा, change in the concentration of the reactant upon time taken, उसमें ये बन जाएगा। डन, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अब energy change during the chemical reaction क्या होती है। अब देखिए एक होती है कि एनर्जी किस तरह से चेंज होती है हमारी केमिकल रिएक्शन में। एक होती है एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक्सोथर्मिक रिएक्शन कौन सी होती है, जिनमें हीट एनर्जी जो है निकलती है बाहर, ठीक है, वो होती है हमारी एक्सोथर्मिक रिएक्शन। जैसे हम कार्बन और ऑक्सीजन को मिलाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड में बनती है, साथ में हमारी हीट जो है वो प्रोड्यूस होती है, ये होती है एक्सोथर्मिक रिएक्शन। एक होती है एंडोथर्मिक रिएक्शन, जिसमें हमें पहले हाइड्रोजन देनी देनी ऑक्सीजन, पहले हमें हीट जो है वो देनी पड़ती है, उनको कहते हैं एंडो एंडोथर्मिक रिएक्शंस। ओके, जैसे नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, उसमें पहले हमें इसमें क्या क्या करना होगा, इसमें हमें एनर्जी देनी पड़ेगी, तभी यहाँ पे लिखा माइनस हीट, एनर्जी देनी पड़ती है तब तभी ये नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड जो है बनता है। ओके, उसी तरह से नीचे है कैल्शियम कार्बोनेट है हमारा ये, इसमें हीट हीट पहले देनी पड़ती है तभी हमारा सी ए ओ और कार्बन डाइऑक्साइड इसमें बनते हैं। डन। चलिए अच्छा, आप बोले एन को हम तीन नाम से जानते हैं, एक तो नाइट्रोजन ऑक्साइड, नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड और नाइट्रिक ऑक्साइड। ओके, देखिए इन इन नोट्स को एक आप रिवीजन के तौर पे भी देखें, क्योंकि आपने ये मैक्सिमम पढ़ा तो है ही, तो जिस तरह से आप इनको एक बार रिवीजन कर लोगे तो आपको मतलब बेसिक बेसिक आपका सारा क्लियर होता जाएगा। ओके, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनका भी फ़ायदा हो जाए। ओके, नेक्स्ट है photo chemical reaction. Photo chemi photo मतलब लाइट, तो जो केमिकल रिएक्शन लाइट की मदद से होती है उनको हम कहते हैं photo chemical reaction. For example आपको फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन, जिसमें आपको पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड में अपनी हमारी वाटर के साथ मिलती है in the presence of sunlight, और क्लोरोफिल तो चाहिए, तो हमारे क्या बनता है, ग्लूकोज बनता है। ग्लूकोज का फार्मूला देख लें, C six H twelve O six, और साथ में छः मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन, छः मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन निकलती है। ये क्वेश्चन एक बार मैंने देखा था कि बताया था कि प्रोडक्ट में कितने मॉलिक्यूल निकलते हैं हमारे ऑक्सीजन के। ओके, अब कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं केमिकल रिएक्शन के, कुछ इसके आ जाएंगे। पहला आएगा इसमें जो है वो गैस निकलती है और उसमें लास्ट में प्रेसिपिटेट बनते हैं, कुछ चेंज कलर में चेंज आता है, टेम्परेचर में चेंज आता है, या फिर उनकी स्टेट ही चेंज हो जाती है। या फिर सॉलिड होगा लिक्विड में बन जाएगा, लिक्विड होगा तो गैस में बन जाएगा, कुछ इस तरह से इसमें क्या होता है, कुछ इसमें कंसिक्वेंसेज रहते हैं, कुछ परिणाम रहते हैं। अब कौन कौन से फैक्टर जो है वो रेट केमिकल रिएक्शन को अफेक्ट करते हैं। देखिए जब ये रिएक्शन होती है तो क्या होता है, दो मॉलिक्यूल आपस में क्या होते हैं, कोलाइड होते हैं, तभी कोई बड़ा मॉलिक्यूल जो है मिलकर बनाते हैं। अलग अलग रिएक्शन होती है, वो मैं आपको पढ़ाऊँगा। तो जो इसमें कौन कौन से फैक्टर जो है वो इस कोलिजन में इन्वॉल्व रहते हैं या फिर क्या क्या इसको इफेक्ट करते हैं वो हम दे, इसमें इसमें देखेंगे। तो पहला आ गया हमारा, पहला आएगी कंसनट्रेशन, फिर आएगा टेम्परेचर। कंसनट्रेशन यानी कि कितना कितना ज़्यादा कंसनट्रेटेड है सॉल्यूशन हमारा, तो वो भी डिपेंड करता है। टेम्परेचर, हीट ज़्यादा है कम है, कितनी हीट है, वो सारा आता है। फिर कैटलिस्ट, आपको पता है कैटलिस्ट क्या होते हैं। कैटलिस्ट ऐसे सब सब्सटेंस होते हैं जो हमारी रेट ऑफ रिएक्शन को क्या करते हैं, एनहांस करते हैं, ठीक है। यानी कि पहले हमारी रिएक्शन जो है वो <coughs> इस रेट से जा रही थी, जब हमने कैटलिस्ट डाला <coughs> डाला तो वो यहाँ से वो कंटिन्यू हो जाएगी। ओके, सॉरी। <coughs> फिर आएगा physical nature of the reactant. देखिए भाई फिजिकल नेचर तो रिएक्टेंट का मायने रखता ही रखता है, chemical nature of the chemical reaction भी मायने रखती है इसमें। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट कैटलिस्ट बताऊंगा, इनको आप एक जगह नोट करके ज़रूर रख लें, ये आपको हर जगह काम आएगा। देखिए आयरन और मोलिब्डेनम पहला है हमारा, आयरन और मोलिब्डेनम ये कहाँ यूज़ होता है, synthesis of N H three ammonia in Haber process. Question सीधा आता है कि अमोनिया को कौन से प्रोसेस के थ्रू बनाया जाता है, तो आप ऑप्शन आता है हार्बर प्रोसेस, कॉन्टैक्ट प्रोसेस, तो आंसर आएगा आपका हार्बर प्रोसेस। फिर निकल यूज़ होता है आपका वनस्पति घी बनाने में, खाया होगा आपने वनस्पति घी परांठों में तल के, तो वो यही है, उसमें निकल यूज़ होता है भाई कैटलिस्ट। फिर लगेगा प्लेटिनम, प्लेटिनम यूज़ होता है हमारा कॉन्टैक्ट प्रोसेस में। कॉन्टैक्ट प्रोसेस क्या होती है, जब हम ऑयल ओलियम को यानी कि एच सेवन नहीं H two S O seven को जब हम एच टू एस ओ फोर में बनाते हैं तो उसमें हम प्लेटिनम यूज़ करते हैं और उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कॉन्टैक्ट प्रोसेस। फिर मोलिब्डेनम यूज़ होता है आपका लेड प्रोसेस में भी, in the manufacture of the H two S O four by lead process. इस प्रोसेस के द्वारा जब हम सल्फ्यूरिक एसिड बना रहे होते हैं तो उसमें मोलिब्डेनम यूज़ होता है। फिर hot A L two O three use होता है in the preparation of ethyl alcohol. Okay, फिर आएगा C U C L two, preparation of the chlorine chlorine by the gas by the Decon process. ठीक है, chlorine gas by Decon process, chlorine is a gas, ये मैंने आपको बहुत बार बताया है। अब देखेंगे टाइप्स ऑफ रिएक्शन क्या होती हैं। एक होती है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, जिसमें क्या होता है जो दो छोटे मॉलिक्यूल आपस में मिलके एक बड़ा मॉलिक्यूल बना देते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ठीक है, जैसे एम जी यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ मिलके क्या बना रहा है, एम जी ओ बना रहा है। फिर आएगा हमारा डीकम्पोजिशन रिएक्शन, इसमें क्या होगा, एक बड़ा मॉलिक्यूल जो होगा वो छोटे छोटे दो मॉलिक्यूल में टूट जाएगा, decomposition reaction. For example calcium carbonate यहाँ पे कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में यहाँ पे बना। नेक्स्ट आएगा डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब डिस्प्लेसमेंट में रिएक्शन क्या होगा कि इसमें क्या होगा, एक ज़्यादा रिएक्टिव एलिमेंट जो होगा, ठीक है, वो कम रिएक्टिव एलिमेंट को क्या करेगा, रुको अच्छे से बनाता हूँ मैं इसको, कि इसमें क्या होगा कि आपका एक कोई आपका कंपाउंड है, ठीक है, इसमें मान लीजिए दो इसमें लगे हैं, ऐसे नहीं यार, ऐसे करते हैं, हाँ, ऐसे करते हैं, हाँ, दो ऐसे हमारे पास क्या है, कोई हमारे पास एक कोई कंपाउंड है। अब इसमें इसमें हमको बड़ा स्ट्रॉन्ग मॉलिक्यूल, अब स्ट्रॉन्ग किस किस इसमें बोलेंगे कि स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग होएगा, जिसकी रिएक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, इसको यहाँ से धक्का मारेगा, डिस्प्लेस करेगा और इसकी जगह जो है खुद बैठ जाएगा, इसको हम कहते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन।
मोर रिएक्टिव एलिमेंट जो है वो कम रिएक्टिव एलिमेंट को क्या कर देगा, धक्का मार के बाहर निकाल देगा। फॉर एग्जांपल कॉपर सल्फेट है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको। अब कॉपर सल्फेट है, इसमें क्या है, जिंक आया, जिंक जो है वो कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, तो जिंक ने इसको डिस्प्लेस कर दिया, तो खुद बन गया Z N S O four, यानी कि जिंक सल्फेट, और कॉपर को उसने बाहर धकेल दिया। डन। चलिए अगला डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अब इसमें क्या होगा, this reaction in which two compound react by exchange of ion to form two new compound. इनमें क्या होगा, देखिए म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होगी इन दोनों में। अब इसमें देखिए A G N O three silver nitrate था, एन ए सी एल था, तो क्या हुआ, इसमें बन जाएगा हमारा ए जी सी एल, हाँ आ जाएगा सिल्वर क्लोराइड और एन ए एन ओ थ्री यानी कि सोडियम नाइट्रेट, यानी कि दोनों म्यूचुअल, इसमें क्या हो गया, म्यूचुअल डिस्प्लेसमेंट होगी। हाँ ये वर्ड है इसका कि म्यूचुअल इसमें डिस्प्लेसमेंट होगी। ओके, एक होती है हमारी ऑक्सीडेशन और रिडॉक्स रिडक्शन, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए पहले आपको पता होना चाहिए ऑक्सीडेशन होती क्या है, पहले मैं आपको वो बताता हूँ कि ऑक्सीडेशन होती क्या है। बोले ऑक्सीडेशन होती क्या है, द एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, या तो हम ऑक्सीजन को ऐड कर रहे हैं या फिर हाइड्रोजन को रिमूव कर रहे हैं, जिसको हम क्या कहते हैं ऑक्सीडेशन। और सेम कंडीशन में रिडक्शन क्या होती है, जिसमें हम हाइड्रोजन को ऐड करते हैं और ऑक्सीजन को रिमूव कर रहे हैं। इसको एक जगह लिख दिए, बहुत काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग रहता है हमेशा ये, कौन सा इसमें ऑक्सीडाइज्ड हुआ कौन सा रिड्यूस्ड हुआ, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, होगी ऑक्सीडेशन और रिडक्शन रिएक्शन। अच्छा अब मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। देखिए जैसे सी यू ओ था, एच टू था, अब इसमें क्या हुआ, रिडक्शन हुई, यानी कि इसमें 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 क्या हुआ हमारा रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, तो इसमें क्या हुई रिडक्शन हुई, तो ये बन गया सी यू. ठीक है, और इसमें क्या हुआ एच टू, इसमें क्या हुआ एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, तो इसमें क्या हुई ऑक्सीडेशन हुई। ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, ये मतलब आपको पता लग गया मतलब किस तरह से ये होता है। अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, बोले ऐसे सब्सटेंस जो हमें क्या कहते हैं हाइड्रोजन देते हैं और removes oxygen is called reducing agent. चलिए अगला है, ये इस, इसी रिएक्शन में अकॉर्डिंग बताया कि कौन कौन सा आपके पास रिड्यूस्ड हुआ और ऑक्सीडाइज्ड हुआ। अगला, अच्छा अगली देखते हैं डिस्प्रोपोर्शन रिएक्शन। बोले इसमें क्या होगा कि a substance gets oxidised as well as reduce, यानी कि एक ऐसा सब्सटेंस जो ऑक्सीडाइज भी हो रहा है और रिड्यूस भी हो रहा है, उसको हम क्या कहेंगे डिस्प्रोपोर्शन रिएक्शन। एक होती है आपकी रिडॉक्स रिएक्शन, जिस रिएक्शन में ऑक्सीडेशन और रिएक्शन दोनों होती है ना हमारी, ऑक्सीडेशन और reduction reaction are called redox reaction. ठीक है, डिस्प्रोपोर्शन होगी, इसको छोड़िए। अब है neutralisation reaction, most important reaction, आपने पढ़ा होगा। जब एसिड रिएक्ट करता है आपके बेस के साथ तो हमें क्या मिलता है, सॉल्ट मिलता है, उसको हम क्या कहते हैं, हम, हम, हम कहते हैं इसको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। जैसे ये हमारा बेस है, ये है आपका एच एसिड है। तो इसमें मिलके क्या बना, एन ए सी एल, ये क्या है, नमक है आपका, यानी कि सॉल्ट बनता है और साथ में वाटर लिबरेट होता है। तो ये होगी आपकी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। रिवर्सिबल रिएक्शन, जो रिएक्शन जो है वो फॉरवर्ड और बैकवर्ड रिएक्शन दोनों तरफ में हो जाती है, उसको हम क्या कहते हैं, रिवर्सिबल रिएक्शन। इस एरो को अगर इस तरह से लगाते तो ज़्यादा अच्छा था, ठीक है, रिवर्सिबल। और इरिवर्सिबल जो सिर्फ एक ही डायरेक्शन में जाती है उसको हम कह-, कहेंगे इरिवर्सिबल रिएक्शन। देखिए बहुत बेसिक है ये, बहुत बेसिक, इसको ज़रूर पढ़ें एक बार। अब आएगा आपका equilibrium state of the irreversible reaction. ये क्या होगा, इसमें क्या होगा, rate of the forward reaction जब बराबर होता है rate of the reversible reaction के, तो हमको कहते हैं इक्विलिब्रियम में है हमारी रिएक्शन। अब कुछ केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं हम केमिकल इक्विलिब्रियम के। तो है, पहला आएगा कि same rate of at equilibrium में क्या होगा, फॉरवर्ड रिएक्शन और बैकवर्ड रिएक्शन जो है वो सेम रेट में प्रोसीड होंगे। बोला इक्विलिब्रियम पे क्या होगा, आ, जो हमारी प्रॉपर्टीज होती है प्रेशर, कंसंट्रेशन, डेंसिटी और कलर एटसेट्रा, वो क्या होती है, कांस्टेंट हो जाती है और उसमें कोई चेंज नहीं आता। और इक्विलिब्रियम में क्या होता है, कोई भी प्रोडक्ट जो है वो, अ, बाहर नहीं निकलता, यानी कि एस्केप आउट नहीं होता है, यानी कि ऐसा नहीं हुआ कि कार्बन डाइऑक्साइड निकले तो वो हवा बन के उड़ जाएगी, नहीं, वो उसी इक्विलिब्रियम में रहती हैं। केमिकल रिएक्शन इक्विलिब्रियम में क्या होगा, किसी भी रिएक्शन में जो वो ये हमारी रिएक्शन जो प्रोसीड होती है, ये मैंने आपको बता दिया। चलिए अगला देखते हैं, ionic equilibria. Chemical reaction are also takes place in the ion, उसको हम कहेंगे आयनिक इक्विलिब्रिया, ठीक है। ये तो हमारी नॉर्मल चीज़ें हैं। इसमें मैं आपको क्या करवाना चाहूँगा कि अगले इसमें देखिए, ये देखिए कुछ इलेक्ट्रोलाइट होते हैं इसमें, मतलब इस, इस रिएक्शन में हमारा क्या बताया कि ऐसा नहीं कि सिर्फ एटम और मॉलिक्यूल जाते हैं, कुछ आयंस, आयंस भी होते हैं, वो भी आपस में क्या कहते हैं, रिएक्शन, रिएक्शन में इन्वॉल्व होते हैं या फिर लिबरेट होते हैं। तो उनके देख लेते हैं कुछ dissociation of electrolyte, a compound which conduct electricity. इन्होंने सिंपल बताया कि इलेक्ट्रोलाइट होते क्या है। देखिए पॉजिटिव और नेगेटिव आपने देखा होगा, N A positive, C L negative, तो ये क्या आ गया आपके एन आई, हमारी क्या आ गई ये आयन्स है ये, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, सी एल नेगेटिव आपका एन आई, ये आ गया आपका एन आई कैटायन, ये कैटायन और ये एनायन, ठीक है। तो ये क्या होता है, जब आपने देखा होगा कि एन ए सी एल जहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव आ गया तो हमारी इलेक्ट्रिसिटी का जो इलेक्ट्रिकल चार्जेस हैं वो इन्हीं के थ्रू क्या होते हैं, पास आउट होते हैं, ठीक है। तो ये क्या कहते हैं, electricity compound which conduct electricity, या तो अपने मोल्टन स्टेट में उनको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। और electrovalent compound consist of ion, जितने भी इलेक्ट्रोवेलेंट हमारे कंपाउंड होते हैं उनमें सभी में आयन्स होते हैं। The ion act as a carrier of the electricity, ये जो मैं आपको बता रहा था कि यही आयन जो है वो आपकी इलेक्ट्रिसिटी को क्या करते हैं, पास करते हैं, ठीक है।
चलिए अब मैं कुछ आपको आयंस बताता हूँ। देखिए सोडियम हाइड्रोक्साइड एन इसमें N A positive N A N A positive O H negative ammonium hydroxide N H four positive O H negative फिर उसी तरह से N A N A positive C L negative M G two positive C L two two C L negative A G N O three A G positive N N A N O three positive negative ठीक है? इसी तरह से एच सी एल का H positive C L negative H N H N O three में H positive N O three negative H two S four H positive और S O four two negative और कार्बो कार्बन एसिड में H two C O three carbonic acid होता है वैसे ये तो उसमें आएगा टू एच पॉजिटिव और सी ओ थ्री टू नेगेटिव ठीक है? अब कुछ इलेक्ट्रोलाइट स्ट्रॉन्ग होते हैं, कुछ वीक कुछ वीक होते हैं तो स्ट्रॉन्ग कौन से होते हैं? जो कम्प्लीटली आयनाइज्ड हो जाते हैं, उनको हम स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। और जो स्ट्रॉन्गली आयनाइज नहीं होते उनको हम क्या कहते हैं? वीक इलेक्ट्रोलाइट कहते हैं। स्ट्रॉन्ग वाले आ जाएँगे आपके एन वगैरह और वीक वगैरह में आ जाएँगे आपके जो ये ऐसे एसिटेट आयन आ गए, ये सारे आपके वीक इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं। ठीक है? अब इसमें कुछ बताया कि कुछ स्ट्रॉन्ग और वीक इलेक्ट्रोलाइट देख लीजिए एन डालते हैं हम, कुछ रिएक्शन एन में पूरी होती हैं, कुछ वाटर मॉलिक्यूल में कुछ एसिटिक एसिड डाल के तो ये सारे इन्होंने इसमें बताया हो कि कौन कौन से आपके इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है? चलिए नॉन इलेक्ट्रोलाइट नॉन इलेक्ट्रोलाइट कौन से हो गए? अब मैंने इलेक्ट्रोलाइट बता दिया आपको कि जो अपनी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, चाहे मोल्टन स्टेट में, ठीक है? तो इसमें इसमें होगा क्या, <clears throat> जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करते ना, चाहे आप पानी में डिजोल्व कर दो उनको, चाहे मोल्टन स्टेट में ले आओ, तो उनको कहते हैं नॉन इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है? इनमें कोई आयन नहीं होते हैं और non electrolyte are covalent compound, और ये मोस्टली कोवलेंट कंपाउंड होते हैं। अब आगे आपका इसमें Ostwald dilution law for weak electrolyte. It state that at constant, बोले जब हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, the degree of the dissociation of the weak electrolyte is directly proportional to the square root of the square root of its dilution. ठीक है, कि इसमें क्या हुआ कि जब हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, पहले तो क्वेश्चन ये बनेगा कि ओस्टवाल्ड प्रोसेस में हमारा टेम्परेचर क्या रहता है, तो हमें ये याद याद रखना है कि टेम्परेचर इसमें कांस्टेंट रहता है। ओके, और उसमें बोला कि डिग्री ऑफ डिसोसिएशन की टूटने की जिसमें जो डिग्री होती है फॉर वीक इलेक्ट्रोलाइट वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, square root of the dilution के। ओके, तो एप्लीकेशन क्या है हमारी ओस्टवाल्ड लॉ की, यह हमें डिटरमाइन करता है कि हमारा एसिड जो है स्ट्रेंथ ऑफ हमारे एसिड और बेस की, और ये कैलकुलेट करता है डिग्री ऑफ द डिसोसिएशन को, और calculate calculation of the relative strength of the acid और बेस, और कैलकुलेशन ऑफ एच पॉजिटिव और हमारे pH of the aqueous solution. ठीक है, अब जल्दी जल्दी से करते हैं, तीन मिनट हमारे पास, फिर ये वीडियो बंद हो जाएगी। तो अब हम देखेंगे कुछ थ्योरीज ऑफ एसिड और बेस। पहला आएगा Arrhenius concept of acid and base. तो इसके अकॉर्डिंग क्या था कि एसिड ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो क्या करते हैं, एच पॉजिटिव आयन छोड़ते हैं। ठीक है, हमारे इसमें क्या आएगा कि जो एच पॉजिटिव आयन छोड़ते हैं उनको हम क्या कहेंगे, एरहीनियस एसिड, और बेस कौन से हो गए जो O H O H negative ion को छोड़ते हैं। ठीक है, वो सारे हमारे क्या जाएंगे, हमारे बेस आ जाएंगे अकॉर्डिंग टू एरहीनियस कॉन्सेप्ट। फिर आता है आपका ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट। अब इसमें क्या था, अब इसमें क्या था कि एसिड ऐसे सब्सटेंस हैं जो क्या करते हैं, प्रोटॉन डोनर होते हैं, यानी कि एच पॉजिटिव जो है डोनेट करते हैं, वो हमारे क्या उनसे आगे ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग एसिड्स। और जो एच एच पॉजिटिव को एक्सेप्ट करते हैं वो हमारे बेस आगे, जो छोड़ते हैं वो एसिड, जो लेते हैं वो हमारे बेस आगे, ठीक है। अगला आ गया हमारा तीसरा कॉन्सेप्ट आता है हमारा लुईस एसिड और लुईस बेस। तो लुईस एसिड कौन से होते हैं, ऐसे सब्सटेंस जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, accept the pair of electron, उनको हम क्या कहेंगे, लुईस एसिड। क्वेश्चन आता है भाई डायरेक्ट इनको लाइटली मत लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो बेस कौन से होते हैं, जो डोनेट करते हैं इलेक्ट्रॉन पेयर को। डन। तो ये थी आज मेरी तरफ से आपकी आपके लिए वीडियो। आई होप आपने लास्ट तक इसको ज़रूर देखोगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाइक और शेयर करें, और जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अपने दोस्तों के साथ इसको ज़रूर शेयर करें, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बेसिक से मैं करवा रहा हूँ, थोड़ा फास्ट करवा रहा हूँ, मुझे पता है उसमें थोड़ा सा स्पेस का दिक्कत है मेरे मेरे फ़ोन में, तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो देख लेना, ठीक है। अपनी तरफ से मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आपको अच्छे से करवाऊँ। तो इसी के साथ करते हैं वीडियो को समाप्त। धन्यवाद।